Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. तो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे 4 मई के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस 2022 कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये अभी हाल ही में मनाया गया था 30 अप्रैल को। देखिए फ्रेंड्स, जो जैज होता है ये एक प्रकार का संगीत है जिसके लिए यूनाइटेड नेशन ने यानी कि संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस के लिए 30 अप्रैल का दिन घोषित किया है। और 2022 में इसकी थीम क्या है? A call for global peace and unity, ये इसकी थीम है। देखो फ्रेंड्स, जैज संगीत यह अफ्रीकी अमेरिकियों के द्वारा विकसित किया गया है और इसकी उत्पत्ति 19वीं और 20वीं शताब्दी की शुरुआत में माना जाता है। यूरोपीय हार्मोनिक संरचना और अफ्रीकी लय दोनों से ही जैज संगीत प्रभावित होता है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार जैज शांति को बढ़ावा देने और संस्कृतियों के बीच संवाद के लिए माना जाता है। देखिए फ्रेंड्स, बात यहाँ पर हो रही है अप्रैल के महत्वपूर्ण दिवस के बारे में। तो एक बार हम अप्रैल के सभी महत्वपूर्ण दिवस को देख लेते हैं, आपका एक कंप्लीट रिवीजन करवा देते हैं। तो देखो, 1 अप्रैल को मनाया गया उत्कल दिवस और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना दिवस। 2 अप्रैल को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस और विश्व ऑटिज्म दिवस। 4 अप्रैल को मनाया गया संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खदान कार्य में सहायता दिवस। 5 अप्रैल राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको स्टार कर लेना, मतलब कि ये प्रश्न एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर 6 अप्रैल विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया 6 अप्रैल को। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 8 अप्रैल को मनाया गया सेना आयुध कोर का टू फोर्टी सेवन्थ यानी कि दो सौ सैंतालीसवां स्थापना दिवस। 9 अप्रैल को मनाया गया सीआरपीएफ का सत्तावनवां शौर्य दिवस। 10 अप्रैल को क्या मनाया गया? विश्व होम्योपैथी दिवस और पाम संडे। देखो फ्रेंड्स, ईस्टर से पहले का जो संडे होता है उसको कहते हैं पाम संडे। 11 अप्रैल को क्या मनाया गया? विश्व पार्किंसन दिवस मनाया गया, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया और ज्योतिबा फुले जयंती भी मनाई गई। कब मनाई गई? 11 अप्रैल को। 12 अप्रैल को क्या मनाया गया? मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। 13 अप्रैल सियाचिन दिवस, अंतर्राष्ट्रीय पगड़ी दिवस और जलियांवाला बाग हत्याकांड की 103वीं जयंती भी 2022 में मनाई गई है। 14 अप्रैल को मनाया गया विश्व चगास रोग दिवस और बाबा साहब बी आर अंबेडकर की 131वीं जयंती। 15 अप्रैल को मनाया गया हिमाचल प्रदेश स्थापना दिवस और विश्व कला दिवस के रूप में। 16 अप्रैल को मनाया गया विश्व आवास दिवस, जिसकी थीम है 2022 में लिफ्ट योर वॉइस, और इसी दिन 16 अप्रैल को ही मनाया गया हाथी बचाओ दिवस के रूप में।
सत्रह अप्रैल को मनाया गया विश्व हीमोफीलिया दिवस, स्टार कर लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अट्ठारह अप्रैल को मनाया गया विश्व विरासत दिवस, जिसकी थीम है हेरिटेज एंड क्लाइमेट। उन्नीस अप्रैल को मनाया गया विश्व लीवर दिवस और बीस अप्रैल को मनाया गया संयुक्त राष्ट्र चीनी दिवस। बाईस अप्रैल का दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिस दिन मनाया गया विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में, और 2022 में इसकी थीम है invest in the our planet. फिर देखिए फ्रेंड्स, तेईस अप्रैल को क्या मनाया गया? विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस के रूप में, और इसी दिन अंग्रेजी भाषा दिवस भी मनाया गया। चौबीस अप्रैल को मनाया गया राष्ट्रीय पंचायती दिवस, स्टार कर लेना, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पच्चीस अप्रैल को मनाया गया विश्व मलेरिया दिवस और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस के रूप में, इसको भी स्टार कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। अट्ठाईस अप्रैल को मनाया गया कार्य स्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए वैश्विक दिवस के रूप में। उनतीस अप्रैल को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस और तीस अप्रैल को दो दिवस मनाए गए, विश्व पशु चिकित्सा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस। तो फ्रेंड्स, ये एक कंप्लीट रिवीजन है। जो जो थीमें मैंने आपको यहाँ पर बताई हैं उन थीमों को एक बार जरूर देख लेना। इस लेक्चर की PDF आप डाउनलोड कर लेना, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। फिर आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना सरकार ने युवाओं और महिला उद्यमियों की डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुंचाने के लिए किस कंपनी से समझौता किया है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि ये जो तेलंगाना सरकार ने समझौता किया है वो गूगल कंपनी से किया हुआ है। तो गूगल और तेलंगाना सरकार ने महिला उद्यमियों और युवाओं को डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुंचाने के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। आने वाले दिनों में गूगल द्वारा तैयार किया गया तीस लाख वर्ग फुट का ऊर्जा कुशल परिसर हैदराबाद में बनेगा। समझौता ज्ञापन के अनुसार गूगल युवाओं को गूगल कैरियर प्रमाण पत्र छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए तेलंगाना सरकार के साथ सहयोग करेगा, ताकि उन्हें डिजिटल प्रतिभा की मांग के लिए नौकरी के लिए तैयार किया जा सके। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन है कि तेलंगाना सरकार ने युवाओं और महिला उद्यमियों की डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुंचाने के लिए किस कंपनी से समझौता किया है? तो इसका आंसर याद रखना ऑप्शन ए है, यानी कि गूगल। फिर अगला क्वेश्चन है, लेकिन फ्रेंड्स उसके पहले देखो ध्यान से तेलंगाना के बारे में कुछ मुख्य बिंदु मैं आपको बताता हूँ। तेलंगाना की स्थापना हुई थी दो जून दो हज़ार चौदह में। इसकी राजधानी हैदराबाद है। मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में के चंद्रशेखर राव, गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन और मुख्य न्यायाधीश हैं सतीश चंद्र शर्मा। यहाँ के जो मुख्य झीलें हैं उसमें भद्रकाली, निजाम सागर और हुसैन सागर के नाम मुख्य हैं। नेशनल पार्क में श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, जो कि परीक्षा में अक्सर आता है, कंवल वन्यजीव अभ्यारण्य, ये दोनों आपको याद रखना होगा।
लोक नृत्य में पेरिनी, वांड्यम और बोनालू। बोनालू के बारे में अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। तो ये जो लोक नृत्य है ये तेलंगाना से जुड़ा हुआ है। चर्चित स्थलों में आपको चार मीनार, गोलकुंडा का किला और बिरला मंदिर देखने को मिल जाएगा। तेलंगाना में कुल जिले कितने हैं? तेरह हैं। विधानसभा सीटें कितनी हैं? एक सौ उन्नीस हैं। लोकसभा में सीटें कितनी हैं? सत्रह हैं। राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? मात्र सात हैं। फिर आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप को विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है महाराष्ट्र। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, माइग्रेशन ट्रैकिंग ऐप यानी कि इसको आप कहेंगे M T S, migration tracking system app. इस परियोजना का उद्देश्य प्रवासी लाभार्थियों जैसे कि 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों, स्तनपान कराने वाली माताओं और आंगनवाड़ी केंद्रों में पंजीकृत गर्भवती महिलाओं के लिए एकीकृत बाल विकास सेवा आईसीडीएस, ये आईसीडीएस जरूर याद रखना। और देखो इसे 1975 में लॉन्च किया गया था, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस। तो ये जो 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चे हैं और स्तनपान कराने वाली जो माताएं हैं, गर्भवती माँ जो महिलाएं हैं, उनके लिए आईसीडीएस की निरंतर सुनिश्चित जो निरंतर सेवा है उसको उपलब्ध कराना सुनिश्चित करना है। तो राज्य के भीतर या बाहर अपने गंतव्य जिलों में अपने मूल स्थानों पर लौटने तक अपने परिवारों के लिए एकीकृत बाल विकास सेवा आईसीडीएस की पोर्टेबिलिटी सुनिश्चित करने के लिए प्रवासन श्रमिकों को ट्रैक किया जाएगा। एकीकृत बाल विकास सेवा यानी कि आईसीडीएस महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसे 1975 में लॉन्च किया गया था। और उद्धव ठाकरे वर्तमान में महाराष्ट्र के सीएम हैं, भगत सिंह कोश्यारी वर्तमान गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, और दीपांकर दत्ता ये महाराष्ट्र हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। तो ये तीनों हस्तियों के नाम आपको याद रखना है। फिर आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न होगा कि हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए कौन सा नया फीचर लॉन्च किया है? देखिए फ्रेंड्स, डिजिटल जो पूरी दुनिया हो रही है उसमें जो वृद्ध हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, उनको जो है ऐप यूज करना या यूँ कहें कि स्मार्टफोन यूज करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। और बैंकिंग के लिए अब ज़्यादातर जो सेवाएं हैं वो ऑनलाइन ऐप पर ही उपलब्ध होती हैं। तो इसीलिए बैंक ऑफ बड़ौदा ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक B O B Bob world gold नाम से ऐप को लॉन्च किया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, बुजुर्गों के लिए नया और सरल तरीके से डिजाइन किया गया यह एक ऐप या पोर्टल है और इसमें नेविगेशन, बड़े फॉन्ट और पर्याप्त स्पेसिंग के साथ स्पष्ट मेनू को भी दिया गया है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना हुई थी 1908 में। मुख्यालय मिलेगा आपको वडोदरा में। एमडी और सीईओ कौन है वर्तमान में? संजीव चड्ढा हैं।
फिर देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने उपग्रह प्रक्षेपण के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यह एक कंपनी है, उसी प्रकार से जैसे स्पेस, स्पेस एक्स वगैरह है एलन मस्क की, उसी प्रकार से एक कंपनी है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, जिसने उपग्रह प्रक्षेपण के लिए अभी हाल ही में वन वेब के साथ एक समझौता किया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट है। आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से वर्ष 2022 के अंत में इस नए उपग्रह को लॉन्च किया जाएगा और वन वेब के 428 उपग्रहों का संपूर्ण इन ऑर्बिट तारामंडल को उच्च गति, कम विलंबता और कनेक्टिविटी को ये सक्षम करेगा। वन वेब 648 लो अर्थ ऑर्बिट उपग्रहों का वैश्विक बेड़ा भी एक साथ लॉन्च करने जा रहा है। अगर हम बात करें न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के बारे में, वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं राधा कृष्णन दुर्रेराजी और वन वेब की जो सीईओ हैं उनका नाम क्या है? नील मास्टरसन। तो दोनों नाम याद रखना आप। फिर आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेत्री को पचहत्तरवें कान फिल्म फेस्टिवल का जूरी का सदस्य बनाया गया है? तो कान फिल्म फेस्टिवल का जो पचहत्तरवां संस्करण होगा इसमें जूरी का सदस्य बनाया गया है किसको? दीपिका पादुकोण को, यानी इस प्रश्न का ऑप्शन सी सही है। देखो फ्रेंड्स, पचहत्तरवां वार्षिक कान फिल्म महोत्सव ये 17 से लेकर 28 मई तक 2022 में होगा और इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अपने विशेष प्रकार के प्रचार और उसके तरीकों के लिए अमूल को जाना जाता है। तो यहाँ पर अमूल ने दीपिका पादुकोण को एक सम्मान दिया है। उन्होंने अपने ऐड में इनके एक कार्टून को रखा है और इसको नाम दिया है दीपिकांस। तो Cannes international film festival Cannes France में आयोजित एक वार्षिक फिल्म समारोह होता है जो दुनिया भर के वृत्तचित्रों सहित सभी शैलियों की नई फिल्मों को पूर्वावलोकित जो है करता है, इसका रिव्यू करता है। हाल ही में विश्व हास्य दिवस मनाया गया। कब मनाया गया? देखो फ्रेंड्स, याद रखना कि विश्व हास्य दिवस ये प्रतिवर्ष एक निश्चित तिथि को नहीं मनाया, नहीं मनाया जाता। तो 2022 में मनाया गया है 1 मई को, क्योंकि 1 मई को मई माह का पहला संडे था, पहला रविवार था। तो याद रखना कि मई माह का जो पहला रविवार होता है उसी दिन मनाया जाता है विश्व हास्य दिवस। तो हर वर्ष मई के पहले रविवार को विश्व हास्य दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसका विश्व दिवस के रूप में पहला आयोजन कब हुआ था? 11 जनवरी 1998 में। कहाँ पर हुआ था? मुंबई में हुआ था। विश्व हास्य योग आंदोलन की स्थापना का जो श्रेय है वो डॉक्टर मदन कटारिया को, जा, को जाता है। तो डॉक्टर मदन कटारिया का नाम याद रखना, डॉक्टर मदन कटारिया ने ही विश्व हास्य योग आंदोलन की स्थापना की है। देखो बात यहाँ पर हो रही है 1 मई की, तो 1 मई को मुख्य रूप से कुछ जो दिवस मनाए गए हैं उसमें उज्ज्वला दिवस शामिल है और 2022 में इसमें हास्य दिवस भी शामिल है।
मजदूर दिवस भी शामिल है और महाराष्ट्र और गुजरात का स्थापना दिवस भी। आपको याद होगा कि एक जून, एक मई 1960 में, एक मई, एक मई 1960 में महाराष्ट्र और गुजरात की सीमा रेखा बनी थी। पहले जो गुजरात था वो महाराष्ट्र का ही एक हिस्सा था। फिर अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है ऑप्शन, जी हाँ फ्रेंड्स, ऑप्शन बी यानी कि तरुण कपूर। डॉक्टर सुमन के बेरी ये अभी हाल ही में नीति आयोग की, ये जो नीति आयोग होता है उसके अध्यक्ष बने हैं डॉक्टर सुमन के बेरी। ये पुरुष हैं, सुमन से महिला मत समझिएगा इनको। और इसी के साथ कृष्णन रामानुजन और माधवीपुरी बुच का नाम भी आपको याद होना चाहिए। तो कृष्णा रामानुजन ये नैसकॉम के नए अध्यक्ष बने हैं और माधवीपुरी बुच सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। देखिए फ्रेंड्स, बात करते हैं तरुण कपूर के बारे में। तो नवंबर 2021 में तरुण कपूर भारत सरकार के पेट्रोलियम मंत्रालय के बतौर सचिव रिटायर्ड हुए हैं और ये जो नियुक्ति होने वाली है उनकी, ये दो वर्ष के लिए की जाएगी। तो दो साल के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार बनने वाले हैं तरुण कपूर। तो ये नाम आप याद रखना। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? तो जीन बैंक परियोजना को स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। यहाँ पर देखिए जो आपका ऑप्शन है तो वो है महाराष्ट्र, यानी कि विकल्प सी यहाँ पर आपका करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बता दें कि अगले पाँच सालों के लिए महाराष्ट्र ने इस प्रोजेक्ट पर एक सौ बानवे दशमलव तीन नौ लाख करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। महाराष्ट्र की स्थापना मैंने आपको भी बताया था कि एक मई को हुआ था 1960 में, और मुंबई हैदराबाद 2021 के tree city of the world में शामिल भारत के दो शहर हैं। 2050 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य भी महाराष्ट्र ने रक्षा ने रखा है। और 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक सत्र की मेजबानी भी महाराष्ट्र ही करेगा। और टाम टाम ट्रैफिक इंडेक्स 2021 में सबसे ज़्यादा जो व्यस्त शहर है वो मुंबई है। वर्ल्ड वाइड इसका जो स्थान आता है वो पाँचवें स्थान पर है मुंबई। फिर अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय बैंक ने एमएसएमईज के लिए open for all digital system को लॉन्च किया है? तो एमएसएमईज के लिए open for all digital system को लॉन्च किया गया है किस बैंक के द्वारा? देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर है आईसीआईसीआई, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, आईसीआईसीआई ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के लिए पहला open for all digital ecosystem को लॉन्च किया है। इसमें अन्य बैंकों के जो धारक हैं वो भी पार्टिसिपेट कर पाएंगे। और प्रदान की जाने वाली सेवाओं में से एक है इंस्टा ओडी प्लस। इसमें क्या होगा, 25 लाख तक की तत्काल और कागज रहित ओवरड्राफ्ट सुविधा इसमें आपको प्रदान की जाएगी। कितनी राशि है? 25 लाख रुपए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखना। देखिए फ्रेंड्स, अगर सेशन आपको अच्छा लगा है तब प्लीज़ आप इसे लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी।
और अब आपके लिए आज का प्रश्न होगा कि हाल ही में किस राज्य के मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदल गया है? तो मियाँ का बाड़ा जो रेलवे स्टेशन है ये किस राज्य में है जिसका नाम बदलकर अब महेश नगर किया जा रहा है? तो काफ़ी कुछ मैंने आपको बता दिया है, अब आपको बस इतना बताना है कि मियाँ का बाड़ा कहाँ पर स्थित है। और उम्मीद करता हूँ कि जितने भी लोग इस वीडियो को वॉच कर रहे होंगे सभी लोग इसका आंसर नीचे जरूर लिखेंगे। तो friends thank you for watching. अगर वीडियो पसंद आए तो फिर तो पुनः आपसे कहता हूँ इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर कर दीजिएगा और हम मिलेंगे आपसे नियमित तौर से सुबह पाँच बजे करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।